हेलो दोस्तों, welcome to my channel. आज मैं त्यौहार स्पेशल में बनाने जा रही हूँ bundi. ये bundi बहुत ही रसीली है, खाने में भी बहुत टेस्टी है। गोल गोल मोतियों की तरह खिली खिली bundi हम बनाएँगे। देखिए, इस तरह से एकदम रसीली bundi सभी को पसंद आती है। ये bundi झटपट बन जाती है, बिना किसी झारे के ही हम बनाएँगे। तो दोस्तों, अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें और नए दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए बनाना शुरू करते हैं। bundi बनाने के लिए मैंने दो कप बेसन लिया है। पहले हम बेसन को छान लेंगे इस तरह से एक छन्नी में लेकर। बेसन को छान के लेने से bundi अच्छी बनती है और बेसन का घोल बनाते समय लम्स भी नहीं पड़ते हैं, अच्छे से बेटर बनते हैं स्मूथ टाइप के। चलिए अब इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और उसे घोलते जाएंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसे इसको घोलते हुए एक स्मूथ सा बैटर बनाना है। मुझे यहाँ एक कप पानी की ज़रूरत पड़ी है। इसी तरह से कंटिन्यू फेंटते हुए आपको बैटर बनाना है। जितना आप इसको फेंटेंगे उतना ही अच्छा bundi बनेगी। पाँच से दस मिनट तक कंटिन्यू इसी तरह से आपको फेंटना है। आप चाहे तो हाथ से भी फेंट सकते हैं। मुझे एक्स्ट्रा वन फोर्थ कप पानी की ज़रूरत भी पड़ी थी। देखिए किस तरह से मैंने बनाया है, बिल्कुल परफेक्ट ऐसे ही आपको बनाना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे दो चम्मच ऑयल। ये रिफाइंड ऑयल है, आप चाहे तो घी भी यूज कर सकते हैं, उससे bundi अच्छे से कुरकुरी बनेगी। अब अच्छे से ऑयल को मिक्स करेंगे बैटर के साथ। अच्छे से इसी तरह फेंटते हुए मैंने ऑयल को बेसन के साथ मिक्स कर लिया है। अब इसमें कलर के लिए मैंने थोड़ा food कलर यूज किया है। इससे जब bundi हमारी बनेगी तो एकदम दुकान की तरह, बाज़ार की तरह परफेक्ट कलर से दिखेगी, बहुत ही सुंदर लगेगी bundi, पीले पीले रंग की दिखेगी। थोड़ा सा बैटर मैंने एक कटोरी में लिया है और उसमें हम थोड़ा ऐड रेड कलर ऐड करेंगे। इससे कलर भी अच्छा आएगा और जो हमारी bundi बनेगी पीले रंग की और साथ में जब खिले खिले रेड कलर की भी bundi डालेंगे तो देखने में बहुत ही सुंदर लगेगा। इसलिए मैंने रेड कलर यूज किया है। ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो नहीं भी दे सकते हैं। अब इसे हम रेस्ट करने के लिए दस मिनट रख देंगे। तब तक हम चाशनी बना लेते हैं। चाशनी बना ले के मैंने एक पतीले में लिया है दो कप चीनी और दो कप पानी। अब इसे अच्छे से उबाल आने देंगे। अच्छे से उबाल आने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे चार इलायची। इसको मैंने तोड़ के डाला है अच्छे फ्लेवर के लिए।
और साथ में दो तीन केसर के धागे भी ऐड किए हैं। ऐसे अच्छे से पाँच से दस मिनट तक बॉयल आने देंगे। देखिए, चीनी अच्छे से बॉयल आ चुकी है। हमें कोई एक तार या दो तार की चाशनी नहीं चाहिए, बस थोड़े रसीली और चिपचिपी हो और पतली भी हो ताकि बूंदी के अंदर रस जाए। इसी तरह से बनाना है। चाशनी हमारी बन चुकी है। अब बैटर को चेक कर लेते हैं। इसे हम पहले से एक बार और फेंट लेंगे, अच्छे से एक बार फेंट लेंगे ताकि बूंदी अच्छे से बने। बूंदी बनाने के लिए हमने यहाँ झारे का इस्तेमाल नहीं किया है। हमने जो कलछी होती है, पूरी उरी हम लोग तलते हैं, इसी से हम बूंदी बनाएंगे। ऑयल को मैंने पहले ही गर्म करके रखा था। डाल के देखेंगे, अगर बूंदी अपने आप तल के ऊपर आ जाए तो समझिए तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। बैटर तैयार है। अब हम इसी तरह से धीरे धीरे डालते जाएंगे कलछी के ऊपर बैटर को और देखिए बूंदी बनाएंगे इस तरह से। कितने परफेक्ट बना है बूंदी, गोल गोल। ऑयल को अच्छे से गर्म करना है तभी बूंदी अच्छी बनेगी। ऑयल में जाते ही बूंदी तल के ऊपर आ जाएगी तो समझिए बूंदी आपके परफेक्ट है। देखिए इस तरह से बूंदी बन के तैयार हुई है हमारी, गोल गोल, कितनी सुंदर लग रही है। इसी तरह से मैंने सारे बैटर का बूंदी बना लिया है। बूंदी बनते समय कुछ सेकंड के लिए उसे ऑयल में छोड़ना है ताकि वो अच्छे से फ्राई हो जाए, तभी उलट पलट करके इसे निकाल लेना है। गैस का फ्लेम हाई ही रहेगा। देखिए इस तरह से बूंदी बनकर तैयार है। अब हम इसे निकाल लेंगे एक प्लेट में। इसी तरह मैंने सारे पीली वाली बूंदी बना लिए हैं। अब जो बैटर हमने अलग करके रखा था रेड कलर की बूंदी बनाने के लिए, उसका अब हम बनाएंगे बूंदी। देखिए सेम प्रोसेस में झारे के ऊपर बैटर डालेंगे और बूंदी बनाएंगे। कुछ सेकंड तक तल लेंगे। अब इसे निकाल के एक प्लेट में रख लेंगे। देखिए कितना अच्छा बना है बूंदी, रेड कलर में भी और भी सुंदर लगती है। अब सारी बूंदी मेरे तल के तैयार है। अब हम इसे चाशनी में डालेंगे। चाशनी मेरी ठंडी हो चुकी थी तो इसलिए मैंने थोड़ा सा उसे और गर्म कर लिया, गुनगुना गर्म कर लिया। अब चाशनी के ऊपर मैंने सारी बूंदी को डाल दिया है। सारे चाशनी के साथ इसे अच्छे से मिलाएंगे और 30 मिनट के लिए इसे ढक कर रख देंगे। तब तक बूंदी सारी चाशनी को एब्जॉर्ब कर लेगी और बूंदी के अंदर अच्छे से चाशनी घुल मिल जाएगी और रसीली बन जाएगी बूंदी हमारी। तीस मिनट हो चुकी है। देखिए कितना अच्छे से बना है, एकदम रसीली खिली खिली बूंदी हमारी बन के तैयार है। आपको देखते ही खाने का मन करेगा। बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट बनी है बूंदी। आप त्यौहार में बनाए चाहे ऐसे ही जब मन करे तब बनाएं और खाइए, आपको बहुत अच्छा लगेगा।
कैसी लगी रेसिपी आप कमेंट करके ज़रूर बताएँ दोस्तों। अच्छी लगे तो लाइक करें और नए दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब करें इसी तरह के नए रेसिपी के लिए। फिर मिलेंगे एक नए रेसिपी के साथ।